ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं लेकर आया हूं एक बहुत ही अनोखा, एक ऐसा गुप्त प्रयोग जो कि आपकी कोई भी मनोकामना को पूर्ण कर सकता है। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही सटीक लगने वाला एक ऐसा प्रयोग जो कि लाखों रुपए खर्च करने पर भी आपको कोई ना बताए। बहुत सालों पहले जो है हमारे ऋषि मुनियों ने पानी पर अनेक एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने ये पाया कि पानी जो है उसकी खुद की मेमोरी होती है। यदि कोई मंत्र पानी पर पढ़ दिया जाए तो वो उसे याद रखता है। और जो हमारा शरीर है उसमें 75% पानी है। तो कुछ ऐसी टेक्निक्स भी हैं जिससे कि इंसान के सोचने समझने की शक्ति को मोल्ड किया जा सकता है सिर्फ पानी से। मैंने बहुत से ऐसे चमत्कार देखे हैं, बहुत से ऐसे गुप्त विद्याएं देखी हैं जिसमें कि खिलाने पिलाने से किसी को भी वशीभूत किया जा सकता है, खिलाने पिलाने से किसी को भी बर्बाद किया जा सकता है। अनेकों ऐसी विधियां हैं जो कि कहीं पर गुप्त छुपी हुई हैं। इसी श्रृंखला में आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा करामाती पानी जो कि आपकी इच्छाओं की पूर्ति कर सकता है। ये गुप्त साधनाएं हैं जो कि एडवांस लेवल में आती हैं, लेकिन मुझे सुनने वाले पूरी दुनिया में बसे हुए हैं और उनमें से न जाने कैसे कैसे लोग होंगे, कैसे कैसे साधु संत होंगे जो कि पहले से ही साधनाएं कर रहे हैं। अगर आप बिल्कुल नए हैं तो इस साधना को मत कीजिएगा। कोई साधक, कोई जो जिज्ञासु है वही इसको फलित कर पाएगा, क्योंकि अगर आप सिर्फ पहली बार वीडियो देख रहे हैं और ये करेंगे तो आपसे नहीं हो पाएगा। तो इस विधि में आपको सात्विक रहना है। जब इस साधना का प्रारंभ करें तो बिल्कुल शांत रहिएगा। एक साधक जो है वो कुछ ऐसा होता है कि उसे लोग क्या कहेंगे, लोग ऐसा कहेंगे, लोग वैसा कहेंगे, इन सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई अच्छा कहे तो भी ठीक है, कोई बुरा कहे तो भी ठीक है। मतलब सामान्य रहते हैं वो, किसी के कहने से, किसी के कुछ बोलने से उनका मतलब कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो आपको ये साधना जो है ये बुधवार को शुरू करनी है। कोई ऐसा प्रांगण ढूंढिएगा, कोई ऐसा पार्क ढूंढिएगा जहाँ पर कि आपको अनार का पेड़ मिल जाए। अनार के पेड़ के नीचे बैठकर आपको ये साधना करनी है। अगर आप आकर्षण चाहते हैं, अगर आप अपने आप को सुंदर बनाना चाहते हैं, एक ऐसा लावण्य आ जाएगा आपके भीतर कि एक बार आप किसी के पास से निकल गए तो वो आपको टकटकी लगाए देखता रहेगा। यदि अनार का पेड़ संभव ना हो तो आप शहतूत के पेड़ के नीचे भी कर सकते हैं। ये दो पेड़ हैं जिनके नीचे आप ये कर सकते हैं साधना। और उसके बाद यूँ समझिए, चाहे आपकी नौकरी हो, चाहे कोई छोकरी हो, या किसी भी तरह का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो, पति को वापस लाना हो, घरवाली भाग गई हो, आपकी नौकरी ना लग रही हो, गाड़ी लेनी हो, घर लेना हो, किसी भी तरह की समस्या हो, कर्ज हो, कोई बंधन हो, किसी ने कुछ किया कराया हो, सब कुछ जो है इससे फलित होता है। ये एक ऐसी रसायन है जो कि आपकी हर मनोकामना को पूर्ण कर देगी। जैसे ही आपने इस रसायन का स्वाद चखा, ये आपके भीतर के डीएनए को पढ़ लेगी और जो जो आपकी परेशानियां हैं, जो जो आपके दिमाग के भीतर समस्याएं विचरण कर रही हैं, उनको ढूंढ कर ये उनका समाधान करना प्रारंभ कर देगी। अभी साइंस जहाँ पर रिसर्च कर रहा है, इसको हमारे जो ऋषिगण हैं वो करके छोड़ चुके हैं। नैनो बोट्स और ये जितना भी अभी रिसर्च हो रहा है, ये सब बहुत मतलब निम्न वर्ग का है। हमारे ऋषि मुनि ऐसे थे कि जो अपनी ऐसे वाहन रखते थे जिनमें कि ना ईंधन होता था ना किसी प्रकार की ऊर्जा, बस एक स्थान से दूसरे स्थान पे बिना किसी ईंधन के वो चल देते थे। और उस समय बिजली का प्रयोग नहीं होता था। आजकल आप देखेंगे कि हर किसी चीज़ में बिजली से जो है सब सब कुछ चल रहा है, लेकिन उस समय पे इच्छा शक्ति से सब कुछ चलता था। तो उसी श्रृंखला में, उसी एक टेक्नोलॉजी को लेकर आज मैं आपको ये उपाय बता रहा हूँ और ये आपकी भावनाओं पर, ये आपके विचारों पर काम करेगा। तो आपको करना क्या है कि एक ऐसा स्थान ढूंढिए जहाँ पर कि अनार का पेड़ लगा हो। अगर अनार का ना मिले तो आपको शहतूत का पेड़ ढूंढ लेना है। इस साधना के दौरान बिल्कुल शांत रहें, सात्विक रहें, किसी भी तरह का मन में कलेश, किसी भी तरह का किसी से द्वेष ना रखें और बिल्कुल सात्विक होकर इस साधना को प्रारंभ करें। आपको क्या करना है कि इस मंत्र को बुधवार से शुरू करके एक माला प्रतिदिन आपको जाप करनी है। जब आप इस माला, इस मंत्र का जाप करना शुरू करें तो जो पहला दिन होगा वो बुधवार का होना चाहिए। उसके बाद लगातार आपको एक ही स्थान पर बैठकर सात दिनों तक एक एक माला रोज़ जाप करनी है। आपकी जो दिशा होगी, आपका जो मुखमंडल होगा वो सूर्य की तरफ होना चाहिए। आपका आसन रहेगा लाल रंग का। अगर आप सिर ढकना चाहें तो लाल रंग के कपड़े से ढक सकते हैं। और जब साधना करें तो अपने साथ कुछ नैवेद्य रखें, कुछ मिठाई रखें, कुछ ऐसा रखें जो कि आप यदि कोई शक्ति वहाँ पर प्रकट होती है तो उनको आप ऑफ़र कर सकें। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो शक्तियाँ इसके पीछे काम करती हैं वो सामने आ जाती हैं। यदि सात दिन में कोई सामने ना आए तो बहुत अच्छा है, अगर सामने आ जाए तो आप कुछ ऐसा मीठा रखिएगा जो कि आप उनको दे सकें। इससे जो है आपकी साधना सफल हो जाएगी। अब जब सात दिन तक आप इस मंत्र का जाप कर लें, उसके बाद ये मंत्र सिद्ध हो जाता है। इसके बाद आपको इस मंत्र को एक बार कांच की बोतल में, एक ऐसी कांच की बोतल लीजिएगा जिसमें कि कुछ भी ना लिखा हो, बिल्कुल कांच की बोतल हो, चाहे उसका ढक्कन कैसा भी हो, लेकिन कांच की बोतल होनी चाहिए और उसके ऊपर कुछ ना लिखा हो। उस पर आपको ये मंत्र जो आपने सिद्ध किया था, सात माला रोज़, मतलब सात मालाएं करके रोज़ आपको एक माला करनी थी, और वो ये मंत्र जो है वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। इस मंत्र से आपको सिर्फ एक बार उस पानी को इन्फ्यूज़ कर देना है। सिद्धि के बाद जब आप ये करते हैं तो जो मंत्र है वो पानी के भीतर चला जाता है और आपकी इच्छाओं को पूर्ण करने में अपना पूरा योगदान देता है। आप पाएंगे कि पहले ही दिन से, जैसे आज रात को आपने किया और सुबह उठेंगे तो ये जो जग है, ये जो संसार है, ये जो माया जाल है, ये आपके सामने नतमस्तक होगा। आप देखेंगे कि एक नाटकीय रूप से परिवर्तन होना शुरू हो गया है। आपकी इच्छाएं स्वतः ही पूर्ण हो रही हैं। आपने यदि कोई घर के बारे में कल्पना की होगी कि मेरा इतना बड़ा घर हो, आलीशान घर हो, तो उसको बनने के लिए अवसर आपको मिलने लग जाएंगे। यदि आपकी नौकरी में अड़चन आ रही हो, आपकी सरकारी नौकरी ना लग रही हो और फिर उसके लिए आपने ये उपाय किया, तो वहाँ पर भी आपको सुअवसर मिलने प्राप्त हो जाएंगे। मैंने ऐसा भी देखा है कि दो-दो साल से जो प्रेमी जोड़े नहीं मिले थे, इस प्रयोग को करने से वो मिल गए हैं। और ये मंत्र बड़ा ही पावरफुल, बहुत ही सक्षम है अपना कोई भी काम करने के लिए, चाहे वो किसी भी प्रकार का हो। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो काम कितना बड़ा है, वो आपके लिए बड़ा है, लेकिन इस मंत्र के लिए वो तुच्छ है। एक सेकंड में ही अपना काम दिखा देता है। बस इस पर विश्वास रखकर इस मंत्र को सिद्ध कीजिए और फिर देखिए किस तरह से आपकी जो मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण होती हैं। चलिए मंत्र जान लेते हैं। तो मंत्र है ओम नमो भगवती रक्तपीठम नमः। इस मंत्र को बस एक बार आपको पीने वाले पानी में, जो कि आपने कांच की शीशी में, कांच की बॉटल में रखा है, उस पर एक बार इन्फ्यूज़ कर दीजिए। इन्फ्यूज़ करना कुछ ऐसा है कि एक बोतल को जो है पानी से भरकर, पीने वाले पानी से अपने हाथ में रखिए, राइट हैंड में, और उसको पढ़ दीजिए, मंत्र को पढ़िए इसके सामने, और ऐसा महसूस कीजिए कि जो आपकी कामनाएं हैं वो ये पानी फलित कर देगा। और इसके बाद जो है इस पानी को आप एक दिन में ख़त्म कर दें। रोज़ ऐसा सात दिन तक कीजिए और फिर देखिए कुछ ऐसे परिणाम घटित होंगे जो कि अलौकिक होंगे। कुछ ऐसा चमत्कार हो जाएगा कि आपकी जो भी कामना थी वो पूर्ण होनी शुरू हो जाएगी। जहाँ पर अवसर नहीं थे वहाँ पर अवसर आने शुरू हो जाएंगे। जहाँ पर बिल्कुल ही अंधकार था, कुछ दिख ही नहीं रहा था, वहाँ पर प्रकाश हो जाएगा। कुछ ऐसा होगा जो कि अलौकिक होगा, एक ऐसी शक्ति जो कि आपका हर काम बनाएगी, वो इस मंत्र में है। और ये इतना गूढ़ रहस्य है जो कि आपको कोई भी नहीं बताएगा। लेकिन वर्षों के अनुसंधान के बाद आज मैं आपको ये बता रहा हूँ। ये मेरी सीक्रेट विधियाँ हैं जो कि मैं विरला ही कभी बताता हूँ जब मेरा मन अच्छा होता है। और आज मेरा मन किया कि चलो आज कुछ ऐसा दिया जाए जिससे कि जितने भी दुखी मन हैं उनको शांति मिल जाए और जितने भी रूठे हुए हैं उनको उनका प्यार मिल जाए। यदि कहीं पर कोई त्रुटि हुई हो, कुछ समझ में ना आया हो या कुछ पूछना हो तो आप मुझे मेल कर सकते हैं info at the rate Mohini Vidya dot com पर। आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर, और चौबीस घंटे के भीतर भीतर आपकी समस्याओं का समाधान करके मैं दूंगा। धन्यवाद।